कोरियन मुवी हम ओडियंस के बीच इतना क्रेज है कि भाई क्या बताएं कोरियन मुवी ने पहले कुछ सालों ने ऐसे ऐसे कॉंटेंट हमारे सामने रखाया कि अब कोई भी कोरियन मुवी रिकमेंट होता है तो देखते हैं जरूर है इसमें कोई सक नहीं कि Korea अपने fresh content से shock and surprise ना करे और end तक आते आते full satisfaction वाला feeling छोड़ जाए तो आज के review में हम ऐसे ही Korea की अब तक की सबसे best movie में से top 7 Korean movie पाटू लाए हैं एक दम next level से भी उपर तो भाई ऐसे ही content के लिए channel को subscribe नहीं करिएगा तो ये गलत होगा ना प्लीज कर दीजिया subscribe उपर से कुछ ऐसी movie के बारे में भी बताएंगे जो इस movie से भी एक level उपर होगा जिने हम bonus movies कहते हैं और हमारे सभी सबस्क्राइबर जानते हैं कि हमेशा इस channel का bonus movie बेस्ट होता है तो bonus movie को कभी भी मिश मत करिएगा तो चलिए भाई कोरिया की high level की quality content को experience करते हैं नंबर 5 की movie यार कोरिया की dark concept हो उपर चब full swag में female action हो तो वो movie देखने में मज़ा तो आता है 2011 की sci-fi action के साथ sector 7 2000 मीटर समूंदर के नीचे से तेल निकालना है पर इसके पीछे चीप है एक भयंकर mystery वो क्या है आप movie देखकर पता लगाए movie आपको पूरी तरह से सौक कर सकती है movie की सबसे खास बात लगे elite character की वो quick decision और swag में उनकी action देखकर मज़ा ही आ जाता है बाकी movie को lead actress की swag के लिए देख डालिए movie Hindi dubbing के साथ mx player पे अवे लेवल है नंबर 4 की Korean movie आपकी family के एक गलतिक वजह से आपको गद्दार बना दिया जाए उसके बाद आपके पिता को गद्दार बोलकर मार दिया जाए तो ऐसे में आप क्या करिएगा ये movie आपको अपने concept के साथ आपको emotional लेवल पे हीट करेगी 2013 की spy action के साथ commitment भाई जिस तरह से movie का नाम है पूरी movie उसी तरह से है जब एक पिता को गद्दार बोलकर मार दिया जाता है तब एक भाई अपने बहन को बचाने के लिए सारी हदे पार कर देता है और वो सब देखने में मज़ब बहुत आता है और सत्मे भाई इसके character की बीच की emotion आपको hit करेगी एक मासूम से spy agent की story देखना चाहते है तो ये movie आपको definitely देखने ही चाहिए movie हिंदी डबिंग के साथ अविलेवल है नमबर थ्री से पहले bonus नमबर वन की movie के first part नहीं हम audience के दिलों में एक अलग ही जगा बना लिया था जी है हम बात करें train to Busan की part 2 peninsula movie भाई उस लेवल का तो नहीं पर इसके ending आपको उस लेवल से भी उपर दिखाएगी आपको emotional hit करेगी एक बार देखेए का चरूर मुवी को movie ह नमबर थ्री की वो Korean movie ही कि आज इसके concept आपको समझने के लिए आपके दिमाग को highest level पर ले जा करना समझना पड़े और इसमें कोई सक नहीं भाई जब Netflix का fresh content और Korea की beyond imagination का combination मिलता है तो सिर्फ content नहीं सिर्फ quality content बनता है जी हां हम बात कर रहें Netflix की तरब से 2022 की खतरनाक mystery thriller के साथ दा call 20 साल पहले past present में एक call आता है क्यों आता है कैसे आता इसके पीछे mystery क्या है आप movie देखकर पता लगाए हम नहीं बता सकते वो डर suspense वो mystery वाली बात है इस movie में movie का negative point के बारे में बात करें तो movie 100% तो perfect नहीं है पर इसके concept में दम है दूसरी वो सवाल की वो call आया कहां से बाकी movie के ये fresh content के लिए देख डाले movie Netflix की outstanding Hindi dubbing के साथ available है number two की Korean movie भाई क्या गजब की movie थी ऐसी badass female action हमने आज तक नहीं देखी सच बात बताए तो भाई स्क्रीन से नजरे नहीं हटा पा रहे थे इस level की badass action है movie में 2017 की एक दम ता भाई टैप movie action thriller के साथ दा विलाने मूवी की patience भाई आप कब तक अपने आपको रोप पाएंगे अपने ex को मरने कमिशन दिया जाए तो आप क्या करिएगा उसके बाद भी आपको चैन से जीने ना दिया जाए आपके husband और आपके बच्चे को उड़ा कर मार दिया जाए तब आप पूरी तरह से सटक जाएंगे ना उसके बाद से जो movie में तबाई होता ना भाई मेरा यकिन मानिये ऐसा female badass action आपने ना देखा होगा और ऐसा हो पाया है जो इस movie का सबसे बड़ा positive point भी है इसके camera angle का movement और वो placement कई action scene में तो camera सर पे लगा दिया जिसके वज़ा से literally feel होता है कि कोई video game खेल रहे हैं एकदम phrase इस movie को बेहिचक देख डालिये इसके lead actress के साथ इसके action scene के आप दीवाने हो जावगे movie amazon prime video पे हिंदी में available है नमबर one से पहले bonus नमबर two की movie यार ऐसी concept ऐसी next level की implementation और ऐसी imagination सिर्फ कुरिया वालों के पास ही आ सकता है इस movie की जितनी तारिफ करें उतनी कम होगी अगर आपने अभी तक ऐसी masterpiece movie को नहीं देखा तो बेहिचक देख डालिये जिसके action scene आपके दिमाग में हमेसा के लिए छप जाएंगे आज तक आपने ऐसा fast forward में action scene ना देखा होगा जिसके second part के लिए हम audience तिन सालों से बेसबरी से इंतजार कर रहे है action mystery thriller के साथ दावीच पार्ट वन दा सब वर्जन क्या ही movie की action scene है भाई movie को बेहिचक देख डालिये movie हिंदी में नेट्फिक्स पे अविलेबल है नमबर वन की movie के बारे में क्या बात है movie number one पे है तो सोच लीजे movie किस लेवल की हो एक दम जबर जस खतरनाक टाइब का जब आपकी pregnant baby को किडनेप कर बेहरामी तरीके से मार कर pieces में कार्ट कर fake दिया जाए तो आप क्या करिएगा गुसा से आपका खुन लावा हो जाएगा ना और जब वो खुनी आपको मिलेगा तो क्या उसे असान मौत मारेगा नहीं भाई उससे भी खतरनाक मौत मारेंगे जब तक मारेंगे जब तक मरने की हालात में ना हो जाए ठीक करके फिर से मरने की हालाद तक मारेंगे कुछ ज़्यादा हो गया भाई बिल्कुल नहीं ये मूवी आपको उसी तरह से फिल कराएगी जी यहां हम बात करें मूवी नहीं भाई खातरनाक मूवी 2010 की एक्षन थिलर के साथ I Saw The Devil 2010 की मूवी अपर जरासा भी फिल नहीं होने देती कि ये 12 साल पुरानी मूवी है जब उसकी प्रेगनेट बीवी को बहरेमी तरीके से मार कर पीसेस में काट कर फेक गिया जाता है तब एक पती अपने पती की कातिल को ढूनने के लिए पूरे सहर में भूचाल मचा देता है और सच में भाई इसके कॉंसेप्ट को लेकर इतनी इंपेक्टफुल मूवी बना डाला चाहे वो डिरेक्टर की इमेजिनेशन हो कारेक्टर की एक्टिंग हो या फिर वो कैमरा एंगल का मोमेंट हो भाई अभी तक इस मूवी को एक्सपिरियंस नहीं किये हैं तो अभी जाकर करिए बस इसका एक ही नेगेटिव पॉइंट है मूवी हिंदी में डब नहीं है अगर आपको जरासा भी इंगलिस आती है झाल